Hello guys, welcome to my channel. आज हम Embroidery suit ki cutting करेंगे और ये बहुत ही सुंदर कढ़ाई वाला सूट है। इसकी ना वन थाउज़ेंड प्राइस थी लिखी हुई ऊपर और उतनी ही होगी। ये जिस मॉल से लेकर आते हैं ना वहाँ फिक्स प्राइस है। तो आजकल देखिए टेप के साथ पैकिंग करते हैं। पहले ना पिन लगा देते थे, जब हम पिन निकालते थे तो सूट फट जाता था, छोटे छोटे छेक हो जाते थे और धीरे धीरे वो बढ़ जाते हैं। तो ये देखें, ये सूट का कपड़ा है और ये प्लाज़ो का कपड़ा है। तो वन थाउज़ेंड के हिसाब से ना प्लाज़ो का कपड़ा बहुत ही ख़राब है, अकड़ू सा कपड़ा था। सलवार है, उन्होंने प्लाज़ो बनाया था, ले वैसे सलवार भी बना सकते हैं हम। तो ये शर्ट का कपड़ा है, तो इसके ऊपर से मैंने जो नीचे घेरे के ऊपर लेस लगी है उसको उधेड़ कर दोबारा से सेट करूँगी। और ये देखें इतने सारे लेबल लगा देते हैं, उसके भी पैसे कट ही करते होंगे इतने सारे लेबल लगाने के। तो बंदे ने तो उतार के फेंकने ही होते हैं, पता नहीं क्यों इतने सारे लगाते हैं, क्या बताना चाहते हैं। तो प्राइस तो हमको जो दुकानदार बताएगा वो देना ही पड़ेगा अगर फिक्स प्राइस है तो। ये लगाकर पता नहीं क्या साबित करना चाहते हैं। तो नेक के नीचे एक बहुत ही सुंदर बटन था स्टोन वाला। तो अब इसकी मैंने cutting करने के बारे में सोचा, फिर ना मुझे लगा प्रेस करना ही पड़ेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा बल थे इसके ऊपर। तो मैं तो सोच रही थी कि मेरा टाइम बच जाएगा, आधा घंटा लग जाता है इनको प्रेस करने में। तो फिर मैंने कोशिश की थी भी कि मैं ऐसे ही कट कर लूँ, लेकिन फिर प्रेस करके ही कट हुआ था जी। और ये घेरे के ऊपर जो पट्टी है इसको निकाल दूँगी, दोबारा से लगाऊँगी क्योंकि लेंथ मुझे अपने हिसाब से सेट करनी है, इन्होंने अपने हिसाब से सेट करके लगाई होती है। तो मैं इसको प्रेस करके लाती हूँ, फिर इसको मैं कट करूँगी। ऐसे नहीं होगा, बहुत ही छत्तीस सौ वल हैं इसके अंदर। तो इसको प्रेस करती हूँ, फिर हम इसको cutting करेंगे।
मैंने पहले भी ना वॉइस ओवर की थी वीडियो की, तो वो ख़राब हो गई। मैंने जब सुना ना तो कुछ भी वॉइस नहीं आ रही थी आधी वीडियो की, तो फिर मैं दोबारा से कर रही हूँ। मेरा बहुत ज़्यादा टाइम ख़राब हो गया, तो वो वीडियो मैंने डिलीट कर दी। मेरे चार व्यूज़ आ गए थे उसके ऊपर ना। <laughs> तो अब इसको ना हमने कढ़ाई को अच्छे से सेट करते हुए कपड़े को डबल फोल्ड कर लिया है embroidery वाली साइड को, और गले का ना आधा इंच ऊपर छोड़कर मैंने कट कर लिया है। ये कट करने से ना ये देखें गले की लाइन बिल्कुल अच्छे से दिखाई दे जाती है। फिर लाइन के ऊपर लाइन रखकर हम कट करते हैं तो बिल्कुल नेक सेंटर में आता है। इसलिए मैं हमेशा ही इसे कट करके फिर बाकी की मार्किंग करनी शुरू करती हूँ। तीरा मैंने लिया था छः इंच और नीचे को लिया है सात इंच। थोड़ा थोड़ा हैवी साइज है, इतना भी ज़्यादा नहीं है, मतलब तरतालीस इंच है बस्ट भी तो हिप भी। छः इंच लिया है, नीचे को सात इंच, तरतालीस का चौथा भाग हो गया पौने ग्यारह, दो इंच सीधा और आठ पर कमर का लगाऊंगी और पंद्रह पर हिप का निशान लगाऊंगी मैं। ये देखिए अच्छे से सेट कर लिया है इसको। अब हमने इसकी मार्किंग करनी है। दो इंच पर सीधा निशान लगा लिया, आठ पर कमर का, पंद्रह पर हिप का। कमर है इनकी अठतीस इंच, साढ़े नौ इंच चौथा भाग, और हिप भी तरतालीस इंच है, पौने ग्यारह चौथा भाग। इन सबको आपस में मिला लेना है। लेंथ है इनकी फोर्टी इंच, मैं फोर्टी वन रखूँगी क्योंकि नीचे की साइड पर बॉर्डर लगाना है, तरपाई नहीं होगी इसकी।
घेरा ग्यारह इंच लूँगी मैं, पौने ग्यारह हिप है तो बस थोड़ा सा ज़्यादा ही एक्स्ट्रा ग्यारह इंच ले लिया है और इनको आपस में मिला दिया है और सभी के ऊपर मार्जिन लेना है दो इंच बस्ट के पास, दो इंच कमर के पास, डेढ़ इंच हिप के पास और डेढ़ इंच ही नीचे घेरे का। तो इनको आपस में मिलाकर अब इसको हमने कट कर देना है। तो ये ग्लेस कॉटन का कपड़ा है तो सलवार का कपड़ा जो है वो अकड़ू कपड़ा है, कॉटन का ही है, धो धो कर सॉफ्ट हो जाएगा। ये दो इंच पर और एक इंच पर दो बार निशान लगाकर ना इनको आपस में मिला लिया, गुलाई डाल दी है आर्म होल की। सीधा सीधा नहीं ना कट करना, वो मैंने डाली नहीं थी, बाद में कट के डाल दी है। तो अब इसको हमने बाहर वाली लाइन को कट कर देना है। ये फ्रंट का पल्ला हमारा कट हो गया है। अब बैक साइड का कट करेंगे। पहले इसको मैं सीधा कर लेती हूँ कपड़े को, ये छोटे छोटे निकाल कर। तो जैसे हिप थी पौने ग्यारह तो ग्यारह मान लेते हैं, बारह और तेरह इंच कपड़े को फोल्ड कर लेना है मैंने साइड से पकड़ कर। तो ये चौदह इंच कपड़े को फोल्ड करके इसके ऊपर फ्रंट का पल्ला रख के इसको सेम वैसे ही कट करना है। लेकिन ना फ्रंट का पल्ला हमने छोटा रखा था ना, जैसे उसके नीचे तरपाई नहीं होगी तो इसके नीचे तरपाई होगी तो दो इंच एक्स्ट्रा रखूँगी नीचे की साइड पर और आधा इंच ऊपर की साइड पर भी मैंने एक्स्ट्रा रखा था इसका। कपड़े को मैंने फोल्ड कर लिया है, अब फ्रंट का पल्ला ऊपर रख कर कट करना है हमने। तो ऊपर से आधा इंच एक्स्ट्रा रखा है और नीचे से दो इंच। थोड़ा सा पीछे का पल्ला बढ़ा लो ना तो फिर नेक पीछे को नहीं खींचता, बड़े आराम से आ जाता है। नहीं तो ना कई लोगों की कंप्लेंट होती है, थोड़े हैवी साइज़ होना, बोलते हैं हमारा गला ना पीछे पीछे को जाता है। तो वो इसीलिए जाता है क्योंकि हम फ्रंट का पल्ला और बैक का बराबर रख देते हैं, फ्रंट का थोड़ा सा बढ़ा कर रखना चाहिए। तो ये अच्छे से सेट कर लेना है। जो जिस साइड पर मैं बैठी हूँ उसको कन्नी से कन्नी मिलाकर मैंने अच्छे से सेट कर लिया है और ऊपर आधा इंच एक्स्ट्रा छोड़ा है, नीचे दो इंच। और ये देखें काट डालनी है हाफ हाफ इंच की, दो बार मैंने डाल दी है दोनों पल्लों के ऊपर। और ये दो ऊपर के पल्ले उठाकर ना फ्रंट वाला पल्ला एक इंच वाली जो काट है वो भी मैंने कट कर दी है। ये दोनों पल्ले हमारे सेट हो गए हैं। इसके ऊपर लाइनिंग भी लगाई थी मैंने, उन्होंने बोला था कि लगा देना। वैसे तो मोटा था कपड़ा, बस जो फ्रंट के ऊपर कढ़ाई है ना उस कारण हमने लाइनिंग लगाई है, क्योंकि बीच बीच में तिल्ले की कढ़ाई है धागे वाली। तो बहुत ही अच्छा है कढ़ाई तो दे देखें बहुत ही सुंदर सोबर है। छोटे छोटे स्टोन लगे थे वो ना निकल रहे थे, वॉश के बाद मुझे लगता है निकल जाएँगे। तो दुपट्टा भी बोल रही थी काफ़ी भारा है। तो ये हाफ़ बाजू बोल कर गए हैं। अगर हाफ़ बाजू हो ना तो मैं आडी ही बना देती हूँ, क्योंकि हाफ़ बाजू के ऊपर अगर हम जोड़ डालेंगे ना तो कस्टमर गुस्सा करेंगे कि इतनी छोटी बाजू है फिर भी आपने जोड़ लगा दिया, तो लेकिन ना आडी बनती है। ये नॉलेज नहीं होती कस्टमर को, फिर मैं सोचती हूँ आडी ही बना दूँ। आडी बाजू जो होती है ना वो सही नहीं होती इतनी। तो अगर दूसरी तरह बनाएँगे तो फिर जोड़ आएगा, हाफ हो चाहे फुल हो।
तो ये फोर फोल्ड कपड़ा कर लिया है जो बैक साइड के ऊपर से बचा था ना पल्ले के पास से। अगर कोई स्लिम ट्रिम होती तो उसके फिर सही भी बन जाती, आडी नहीं बनती। बाजू की बाजू मुझे पाँच इंच रेडी चाहिए थी, सात इंच ली है मैंने और साढ़े तीन इंच लेकर गुलाई डाल दी थी और मोरी अंदाजे से ले ली है, छोटी सी बाजू रेडी हो गई है। मेरे पास समोसा लेस पड़ी थी, वो मैंने बाजू के ऊपर भी लगा दी थी। मैंने सोचा सूट तो इतना हैवी है, लेकिन इसके ऊपर बिल्कुल भी बाजू बिल्कुल प्लेन हो रही है, इसके ऊपर कोई कढ़ाई नहीं, इसलिए मैंने अपने पास से लगा दी थी। तो प्लाज़ो उन्होंने अम्ब्रेला मांगा था, अम्ब्रेला तो भाई बनेगा नहीं तो मैंने आगे से बोल देना करना है कि चार मीटर कपड़ा लगता है अम्ब्रेला प्लाज़ो, हर कोई बोल के चला जाता है अम्ब्रेला बना दो, कहाँ से बनाएँ। तो ये तिरछा कपड़ा मैंने पहले डबल फोल्ड किया है, फिर फोर फोल्ड कर लिया तिरछा कपड़ा। इसका प्लाजो भी अच्छा बन जाता है, उसने पहन के देखा था, बहुत अच्छी आ रही थी ग्रेस उसकी। ऊपर से पंद्रह इंच लिया है, दो इंच मैंने लास्टिक के लिए छोड़ा है और ये चौदह इंच लिया है आसन का। हिप से थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा लेना होता है चौथे भाग से, तो हिप का चौथा भाग ग्यारह इंच है। डेढ़ इंच अंदर को बढ़ाकर ना ये तिरछा निशान लगा दिया है और यहाँ पर से क्रॉच एरिया बना दिया है हल्की सी गुलाई डालकर। तो अब इसको कट कर देंगे। लंबाई इसकी छत्तीस इंच ली थी मैंने प्लाजो की, छत्तीस इंच रेडी है ना, तो मैंने ढाई इंच एक्स्ट्रा लिया है, आधा इंच नीचे को फोल्ड होगा, दो इंच ऊपर लास्टिक के लिए। सैंतीस अठत्तीस और साढ़े अठत्तीस लिया था मैंने। अब इसको कट कर देना है। बड़ा ही मज़ा आता है ये प्लाजो सिलने में, पहुँचे भी नहीं बनाने, कुछ भी नहीं ज़्यादा, बस दो सिलाइयों में बन जाता है, जल्दी बन जाता है, बस लास्टिक डालनी होती है ऊपर। तो जैसे सलवार को एक घंटा लगता है ना, इस प्लाजो को आधा घंटा लगता है। मुझे तो फिर बढ़िया है, ऐसे प्लाजो ही पहना करो सभी लोग। सलवार में बहुत ज़्यादा का टाइम लग जाता है। ये आसन वाली साइड पकड़ कर ऐसे फोल्ड कर लेनी है, तो ऊपर से और नीचे से जो भी कपड़ा बढ़ता है उसको कट कर देना है। बहुत ही अच्छी ग्रेस आ जाती है इस प्लाजो की। ये देखें, ये तिरछा सा जो कपड़ा है इसको कट करके गुलाई डाल देनी है और ऊपर से भी बढ़ रहा है कपड़ा, उसको भी कट कर देना है। तो उसने पहन के दिखाया था, मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। मैंने भी इस तरह के सिला है प्लाजो, अच्छा आता है, ये भी अम्ब्रेला की तरह ही लगता है। सेंटर से एक इंच बढ़ जाता है ये, बस बहुत दोनों साइड से पूरा पूरा ही रहता है, सेंटर से हमेशा बढ़ जाता है, लेकिन अच्छी गुलाई आ जाती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना। Thanks for watching.